नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल Ajayastromoneyguru पर, जहां हम आपको ताज़ा कॉटन मार्केट की जानकारी और विस्तृत विश्लेषण प्रदान करते हैं। आज 15 अक्टूबर आंध्रप्रदेश और तेलंगाना की मंडियों में कॉटन के भाव स्थिर बने हुए हैं। इसका मुख्य कारण स्पिनिंग मिलों की सीमित मांग है। इन दोनों राज्यों में कपास की दैनिक आवक भी स्थिर हो गई है, जिससे बाजार में किसी बड़ी हलचल की उम्मीद फिलहाल नहीं दिख रही है। आंध्रप्रदेश में बादल छाए हुए हैं, जबकि तेलंगाना के कपास उत्पादक क्षेत्रों में मौसम साफ है। व्यापारियों का मानना है कि चीन, जो कि विश्व का सबसे बड़ा कॉटन आयातक है, उसकी मांग कमजोर बनी हुई है। इसका असर अंतर्राष्ट्रीय बाजार पर पड़ रहा है और कॉटन की कीमतों में दबाव देखा जा रहा है। वहीं घरेलू बाजार में भी नए सीजन की शुरुआत हो चुकी है और जल्द ही नई फसल की आवक बढ़ने की संभावना है। इसी कारण से स्पिनिंग मिलें अभी केवल जरूरत के हिसाब से ही खरीदारी कर रही हैं। आंध्रप्रदेश और तेलंगाना में कपास के साथ ही बिनौला के भाव भी स्थिर बने हुए हैं। घरेलू वायदा बाजार में भी कॉटन की कीमतों में कमजोरी देखी गई। एनसीडीईएक्स पर अप्रैल 2025 के वायदा अनुबंध में कॉटन की कीमत 6.5 रुपये घटकर एक हजार पाँच सौ इकहत्तर रुपये प्रति 20 किलो पर आ गई। इसी तरह एमसीएक्स पर जुलाई 2024 के वायदा अनुबंध में भी 130 रुपये की गिरावट दर्ज की गई और कीमतें छप्पन हजार सात सौ बीस रुपये प्रति कैंडी पर पहुंच गईं। इन राज्यों में आज कुल 8000 गांठ कपास की आवक हुई, जिसमें आंध्रप्रदेश की मंडियों में 5500 गांठ और तेलंगाना की मंडियों में 2500 गांठ शामिल हैं। ये संख्या पिछले कारोबारी दिवस की आवक से समान रही है। महाराष्ट्र की मंडियों से भी आज कॉटन के भाव स्थिर बने रहने की खबर है। 15 अक्टूबर को स्पिनिंग मिलों की सीमित मांग के कारण राज्य की मंडियों में कपास की कीमतें स्थिर रहीं, जबकि दैनिक आवक में वृद्धि दर्ज की गई है। महाराष्ट्र के कपास उत्पादक क्षेत्रों में बादल छाए हुए हैं और व्यापारियों का कहना है कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कॉटन की कीमतों में गिरावट आई है। हालांकि राज्य में कपास का नया सीजन शुरू हो चुका है, लेकिन स्पिनिंग मिलें अभी किसी भी तरह की तेजी से खरीदारी नहीं कर रही हैं। पिछले सीजन में तेज भावों के कारण मिलों को पूरे सीजन में सीमित मार्जिन के साथ काम करना पड़ा था, इसीलिए इस बार मिलें सतर्कता बरत रही हैं। कपास के साथ साथ बिनौला के भाव भी स्थिर बने हुए हैं। घरेलू वायदा बाजार में आज भी कॉटन की कीमतों में कमजोरी देखी गई। एनसीडीईएक्स पर अप्रैल 2025 वायदा अनुबंध में 5.5 रुपये की गिरावट आई और कीमत एक हजार पाँच सौ बहत्तर रुपये प्रति 20 किलो पर आ गई। वहीं एमसीएक्स पर जुलाई 2024 वायदा अनुबंध में 130 रुपये की गिरावट के साथ कीमतें छप्पन हजार सात।
रुपये प्रति कैंडी पर आ गई। महाराष्ट्र में आज 4000 गांठ कपास की आवक हुई, जो पिछले कारोबारी दिन की 3500 गांठ से अधिक है। इस प्रकार आंध्रप्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र में कॉटन की कीमतें स्थिर बनी हुई हैं और दैनिक आवक की स्थिति पर भी नज़र बनी हुई है। अधिक जानकारी और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। धन्यवाद।